पुराम जैसरी बाला जी तरकात, जैसरी बाबा महाकार, आज एक्टू चैनल में आफ से बिलोगों का स्वागत है, आज हमारा टाक्विक है फीबर, सिम्पल फीबर, ठंड लग जाने से, भीग जाने से, चोट लग जाने से, कोई बोडी में इंक्छिक्सन हो जाने से, कई प पैशे की कुछ मेडसिन साथ को बताएंगे इससे आप बुखार में काफी अत्तव पैशे से रहात मिल सकती है सबसे पहले आप हम लोग थर्मामीटर से चेक करते हैं कि बुखार कितना है थर्मामीटर से डिगरी फारेनाइट के उपर होता है तभी हम उसको बुखार मानते हैं ऐसे 99.6, 98.6 भी नार्मल होता है 100 तक आप कोई दबा लेने की जरूरूत नहीं होती है 100,100 तक आप सिर्फ इस्पंजिंग कर सकते हैं थंडे पानी से इस्पंजिंग कर सकते हैं मथ RAW यूग शरीर पे हाद पैर में आप इसपंजिंग कर दीजिए उससी आपको अराम मिल जाता है जास लगती है बुखार में नहीं लगती है तो सबसे अच्छी हो पैसिक की जो आपको हमाई एक दबा बताने जा रहे हैं वो फेब्राल है वीजल कंपनी के फेब्राल तो वेरी एक्सिलेंट रिजल्ड और बहुत ही अच्छी चीज में से दबाणिया है इसमें ओसिनौम कैन है है कि लिएनीघंड चीहा रहा है मदर पींचर है 3X में हे इपेटोरियम पर्स में सीयर.रशनिक यलबम 3X में फेरएम 3x में सेसज में 3x रॉस-चैज में ब्रेवनिया अलबा मदर टिंचर है बैप्टीरिया टिंचोरा मदर टिंचर है एकोनाइट नाइट सिक्स एक्स है तो बहुत यह अच्छी दवाण्या जो बुखार में दी जाती है उन्ता कर्मिनेसिन इसमें दिया हुआ है और यह समस्थ प्रकार के बुखार जैसे मलेरिया हम लोग कर सकते हैं बच्चों को एक चममच आपको दिन में तीन बार देना है बड़ों को दो चममच दिन में तीन चार बार देना है इसलिए आप लोग इसको फेब्राल को आप ले सकते हैं वीजल कंपनी के बहुत अच्छा इसका रिजल आपको आता है बुखार में दू काली मियूर 3 , काली सल्फ , नेट्रम् मियूर 3 , नेट्रम् सल्फ . यह पांच मेडसीन मिली हुई हैं बहुत ही अच्छी जो भी बुखार में जो साथ हमारी बॉड़ी में कम हो जाता है वो इसकी आती है तो बायो केविंग नंबर 11 ग्यारा नंबर और वीजल का फेवराल यह दो सिरफ हैं जिनको आप लेकर के बुखार में आप पच सकते हैं क हुई ही अट da जा झाल वी घग एर भी बुली हुई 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 आते हैं